हेलो दोस्तों, मैं विकास, आप सभी का PREMELECTRONICS चैनल में स्वागत है। आज का जो वीडियो है एलजी का 24 इंच का एलईडी टीवी है, जिसमें पावर देने पे इसका रेड लाइट ग्लो नहीं कर रहा है और इसमें रिमोट भी नहीं काम करता है, लेकिन इसका जो पिक्चर है एकदम अच्छे से बन रहा है। यह अभी कंपोनेंट में है, यानी कि इसका जो एवी वगैरह है यह इसका स्विच भी सही से वर्क नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे ऊपर नीचे यह भी वर्क नहीं कर रहा है और रिमोट भी इसमें वर्क नहीं कर रहा है, आप देख सकते हैं। तो हम इसमें देखते हैं कि इसका जो सेंसर है वह ठीक है या नहीं, या कोई इसमें प्रॉब्लम है। तो इसको हम ओपन करते हैं और तब तक आप हमारे चैनल पे बने रहें, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
Welcome to my channel Prem Electronics. Subscribe and press bell icon.
तो मैंने इसका बैक कवर ओपन कर लिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसमें कहीं पे भी कुछ प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है इसके कार्ड में। और जो इसका आईआर का कनेक्शन है, यहाँ पे इसका जैक लगा हुआ है और इसमें जो इसमें आईआर सेंसर के लिए उसका सिग्नल और वोल्टेज, वीसीसी और रेड लाइट के लिए यहीं से सब कनेक्शन जाता है। तो इसमें जो स्विच लगी हुई है यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें काफ़ी डस्ट भरा हुआ है, आप देख सकते हैं। यह ज़्यादातर आपको सीलन के कारण प्रॉब्लम देखने को मिलेगा और बहुत सारे एलजी टीवी में ही ये ऐसा प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता है। तो इसमें आपके पास अगर यह अवेलेबल हो तो आप डायरेक्ट इसको चेंज कर सकते हैं। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो इसमें आप रेड लाइट और आईआर सेंसर का कनेक्शन किस तरह से करेंगे उसके बारे में यह वीडियो मैं डिटेल में बनाया हूँ। तो जैसा कि यह जो पीसीबी है यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना इसमें डस्ट भरा हुआ है। तो इसको हम बाहर निकाल के इसको अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। साफ़ करने के बाद हम इसको एक बार देखेंगे कि यह हमारा ठीक है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी डस्ट भरा हुआ है और इसका जो टच स्विच है, इसका जो ऊपर का कवर है हम उसको बाहर निकाल लेते हैं और इसका आईआर सेंसर और रेड लाइट जो है इसका हम कनेक्शन करते हैं। तो अगर यह ठीक होगा तो हम इसमें ही कनेक्शन करेंगे, नहीं तो हम अलग से इसमें आईआर सेंसर का यूज करेंगे। तो यहाँ पे हम इसको अच्छे से पहले क्लीन कर लेते हैं और आगे फिर बताते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको ओपन कर लिया है और इसका जो यह किट है यहाँ पे देख सकते हैं, हमने जब इसको थिनर की मदद से इसको साफ़ किया तो इसका जो बल्ब और रेजिस्टेंस वगैरह था वह सब बाहर निकल गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं।
तो वह इसका पीसीबी पे ही सोल्डरिंग नहीं कर पा रहे थे, यानी कि इसका पीसीबी एकदम ख़राब हो चुका है। तो हम इसमें अलग से आईआर सेंसर और रेड लाइट का कनेक्शन करेंगे। तो उसका कनेक्शन हम किस तरह करेंगे, यहाँ पे आप देखते हैं इसका जो जैक है उसका हर एक पॉइंट पे हम चेक करेंगे कि किस पे आईआर वोल्टेज और किस पे वीसीसी और कि कहाँ पे ग्राउंड और रेड लाइट के लिए ऑन ऑफ कहाँ पे मिल रहा है। तो उसी प्रकार से हम इसमें कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे हमने जब चेक किया तो इसका जो फर्स्ट नंबर पिन है वहाँ पे वीसीसी हमको मिल रहा था और दूसरा नंबर पे हमने देखा तो वहाँ पे आईआर का सिग्नल हमको देखने को मिला और उसके बाद रेड लाइट का कनेक्शन मिला और फिर ग्राउंड। तो उसको हम आपको बताते हैं क्लियर करके कि कौन से पिन पे हमारा कितना वोल्ट और किस सिग्नल के लिए है। तो चलिए हम आपको आगे भी चल के दिखाते हैं। तो यहाँ पे जो यह आईआर है इसका भी हम आपको हर एक पिन का डिटेल बताएंगे और यही आईआर सेंसर हम इसमें यूज करने वाले हैं। तो इसका अगर पिन आउट आपको मालूम होगा तो आप इसका कनेक्शन आराम से कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं इस साइड से हम लेते हैं तो यह दोनों पॉइंट जो कि वीसीसी और आईआर के लिए, और यह नाइन नंबर पिन जो है वह ग्राउंड है। तो इसका हम आईआर के लिए कनेक्शन करेंगे। जो यह सेंसर है उसका फर्स्ट नंबर पिन जो कि आईआर के लिए और बीच वाला जो है वह ग्राउंड और थर्ड नंबर पिन वीसीसी के लिए। तो इस तरह से आपको कनेक्शन करना है। तो हम आपको यह कनेक्शन करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे जो यह फर्स्ट नंबर पिन है यह हमारा वीसीसी के लिए है, तो इसको हम कट करके इसमें सोल्डरिंग करेंगे और इसमें एक स्लिप चढ़ा देंगे ताकि वह आपस में टच ना हो। तो यह जो वीसीसी का पिन है पिन नंबर थर्ड, उस पर हमने इसका वीसीसी का जो वायर है उसको हमने कनेक्ट कर दिया है। और आईआर का जो है उसके बगल में जो सेकंड नंबर पिन है यहाँ पे आप देखते हैं ये वाला वायर आपको आईआर के लिए यह यूज करना है। तो इसमें भी हम स्लिप लगा के इसको पिन नंबर फर्स्ट पे हम इसको सोल्डरिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमने उसको भी सोल्डरिंग कर लिया है। और उसके बाद जो जैक है उसका नाइन नंबर का वायर, यानी कि यह यह जो वायर है यह ग्राउंड के लिए है नाइन नंबर पिन पे, तो हम इसको भी कट कर लेते हैं और इसके मिडिल वाले पॉइंट पे स्लिप लगा के इसको सोल्डरिंग कर देते हैं। तो सोल्डरिंग कर लेते हैं और उसके बाद हम इसमें वोल्टेज दे के हम इसको चेक करते हैं कि हमारा जो आईआर सेंसर है वह वर्क कर रहा है या नहीं। तो स्लिप को एकदम ऊपर तक चढ़ा देना है ताकि वह आपस में टच ना हो। और यहाँ पे देखते हैं कि यह सेंसर वर्क कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पे हम अभी रेड लाइट का कनेक्शन नहीं किया है और यहाँ पे देखते हैं वॉल्यूम का बटन हमने रिमोट से प्रेस किया तो यह अच्छे से वर्क कर रहा है और यहाँ पे इनपुट भी अच्छे से वर्क कर रहा है। तो अब हम इसमें आईआर का कनेक्शन तो कर लिया है, लेकिन अभी रेड लाइट का कनेक्शन बाकी है तो हम उसको भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो इसका कनेक्शन है, इसके पिन नंबर फोर पे या फर्स्ट नंबर पिन पे 3.3 और सेकंड पे आईआर और थर्ड पे इसका जो शट डाउन का बल्ब है वहाँ पे लगेगा ग्रीन और रेड लाइट जो है वह उसके फोर नंबर पिन पे लगेगा। तो इसका जो फोर नंबर पिन है वह ग्राउंड इसका टच होगा और जो पॉजिटिव है इसका 3.3 वोल्ट पे कनेक्ट होगा। तो यहाँ पे जो एलईडी है तो उसको हमने इसका पॉजिटिव पॉइंट 3.3 वोल्ट पे और फोर नंबर पिन पे हम इसका ग्राउंड कर दिया है। यहाँ पे आप देखते हैं रिमोट हम टच कर रहे हैं तो यह आराम से वर्क कर रहा है। तो इसमें हम इस वन के का रेजिस्टेंस हम इसमें यूज करेंगे ताकि बल्ब हमारा ख़राब ना हो। तो इसमें भी हम स्लिप लगा के इसके रेजिस्टेंस पे हम लगा देंगे। तो इसका जो पिन नंबर थर्ड है आईआर का, उस पर हम बल्ब का पॉजिटिव पॉइंट को सोल्डरिंग कर दे रहे हैं और जो इसका ग्राउंड वाला पिन है उस पर हम फोर नंबर जो जैक से आ रहा है फोर नंबर का वायर उसको हम कनेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखते हैं जो यह फोर नंबर पिन है, यानी कि जो जिस साइड से हमने वीसीसी का कटिंग किया था उसी साइड से आपको कट करना है। तो वही वायर हम इसके ग्राउंड में कनेक्ट करेंगे। तो ग्राउंड में ही मैंने रेजिस्टेंस का यूज किया है। तो यहाँ पे देखते हैं हमने ग्राउंड में इसका फोर नंबर पिन का वायर कनेक्ट कर दिया है। और अब हम इसमें आपको रिमोट से भी कंट्रोल करके दिखाते हैं कि यह वर्क कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पे हमने इसको भी इसका स्लिप भी चढ़ा दिया और यहाँ पे हमने पावर दिया। तो यहाँ पे देखते हैं रेड लाइट ग्लो किया दो बार और हमारा टीवी ऑन हो गया। और उसके बाद हम रिमोट से वॉल्यूम प्लस माइनस करते हैं तो यहाँ पे देखते हैं यह भी अच्छे से वर्क कर रहा है, यानी कि हमने जो कनेक्शन किया वह प्रॉपर अच्छे से वर्क कर रहा है। आप आप भी ऐसे ही कनेक्शन कर सकते हैं। तो यह जो जैक है आपको इस तरह से देखना है। तो इसका वीसीसी, आईआर और उसके बाद रेड लाइट का ग्राउंड और इसका नाइन नंबर पिन का आपको ग्राउंड कर देना है। तो इस तरह से आपको फोर वायर का हमने कनेक्शन किया और हमारा जो प्रॉब्लम था इसके स्थान पे हम उसको लगा सकते हैं। तो आपके पास भी अगर ऐसा पीसीबी ना मिले तो आप इस तरह से कनेक्शन करके आप अपना टीवी बिल्कुल ओके कर सकते हैं। तो हमने इसको अच्छे से सेट कर दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसका जो जैक है उसको हमने खाली छोड़ दिया, यानी कि यह जो वायर है हम उसमें कनेक्ट नहीं करेंगे, नहीं तो आपका जो वॉल्यूम या इनपुट का ऑटोमेटिक काम करने लगेगा। तो चलिए हम टीवी को पैक कर लेते हैं।
तो दोस्तों इस टीवी में जो नो इंडिकेटर का प्रॉब्लम था और रिमोट नहीं वर्क कर रहा था, तो अभी यहाँ पे देख सकते हैं हमने इसको रिपेयर कर लिया है और रिमोट से हम इसको ऑन करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं रेड लाइट ऑफ हुआ और यहाँ पे स्क्रीन भी आ गई, यानी कि इसका रिमोट भी जो नहीं वर्क कर रहा था वो भी ओके हो गया और इसका रेड इंडिकेटर भी सही हो गया। तो हम इसमें रिमोट से इसका वॉल्यूम अप डाउन कर रहे हैं तो यहाँ पे देखते हैं वॉल्यूम भी अप डाउन हो रहा है, इनपुट भी यहाँ पे देखते हैं ए बी टी भी हो रहा है और इसका सेटिंग वगैरह भी देख सकते हैं, बिल्कुल अच्छे से यह वर्क कर रहा है रिमोट अभी। तो इसको मैंने जिस तरह से रिपेयर किया है, अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्प मिला हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक से भी ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you दोस्तों।